दोस्तों, आज हम देखेंगे without mobile banking and net banking Federal Bank account statement को कैसे डाउनलोड करते हैं। दोस्तों, आजकल सभी mobile banking and net banking use करते हैं। Mobile banking and net banking के थ्रू हम इजीली अकाउंट स्टेटमेंट को डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन आज हम देखेंगे without mobile banking and net banking Federal Bank account statement को कैसे डाउनलोड करते हैं। तो चलिए देखते हैं इसका पूरा प्रोसेस। दोस्तों, पहले Federal Bank के ऑफिशियल साइट पे आ जाइए। डिस्क्रिप्शन पे लिंक है। लिंक पे क्लिक करने के बाद ऐसा एक पेज शो होगा। देन पेज को नीचे स्क्रॉल कीजिए। पेज के नीचे यूजफुल लिंक का एक ऑप्शन है, इस पर क्लिक कीजिए। देन यूजफुल लिंक के सबसे नीचे सर्टिफिकेट पोर्टल का एक ऑप्शन है, इस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ पे चौदह डिजिट का अकाउंट नंबर को दीजिए एंड कंटिन्यू पर क्लिक कीजिए। देन आपके बैंक रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को दीजिए एंड नीचे जो कैप्चा कोड है उसी कैप्चा कोड को यहाँ पे एंटर करके कंटिन्यू पर क्लिक कीजिए। अगर आपके बैंक अकाउंट पे मोबाइल नंबर रजिस्टर नहीं है तो यहाँ पे आप अकाउंट स्टेटमेंट को डाउनलोड नहीं कर सकते हैं। देन आपका अकाउंट लॉगिन हो जाएगा। यहाँ पे आपका अकाउंट का कस्टमर आईडी एंड साइड पे आपका नाम होगा। दोस्तों, यहाँ पे दो ऑप्शन है, फर्स्ट है लोन सेक्शन एंड सेकंड है डिपॉजिट सेक्शन। अकाउंट रिलेटेड सभी सर्विस के लिए डिपॉजिट सेक्शन में क्लिक कीजिए। देन डिपॉजिट सेक्शन में अकाउंट स्टेटमेंट का एक ऑप्शन है, इस पर क्लिक कीजिए। अभी आपके अकाउंट नंबर को चूज़ कीजिए, देन डेट को सिलेक्ट कीजिए। आप जो अकाउंट का स्टेटमेंट को निकालना चाहते हो उसी डेट रेंज को सिलेक्ट करके डाउनलोड के ऊपर क्लिक कीजिए। देन आपका अकाउंट स्टेटमेंट डाउनलोड हो जाएगा। दोस्तों, अगर पीडीएफ डाउनलोड नहीं हो रहा है और कुछ प्रॉब्लम आ रहे है तो आप ईमेल के ऊपर क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपका अकाउंट स्टेटमेंट आपके रजिस्टर ईमेल पर चला जाएगा एंड वहाँ से आप अकाउंट स्टेटमेंट को डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों, अकाउंट स्टेटमेंट को ओपन करने के लिए पासवर्ड की जरूरत पड़ेगा एंड पासवर्ड आपके नेम का फर्स्ट फोर लेटर है, देन डेट एंड मंथ है। जैसे एग्जांपल, अगर आपका नेम अनु थॉमस है and date of birth ten September 1965 है तो पासवर्ड होगा A N U T one zero zero nine. यहाँ पे वन जीरो है डेट एंड जीरो नाइन है सितंबर। इसी तरह आप अपना नेम, डेट एंड मंथ का पासवर्ड को एंटर कीजिए। पासवर्ड एंटर करने के बाद अकाउंट स्टेटमेंट ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपका account detail and branch detail होगा एंड नीचे सभी स्टेटमेंट होगा। तो दोस्तों, इस तरह आप Federal Bank account statement को without mobile banking and net banking download कर सकते हो। एंड ये वीडियो कैसा लगा अपने कमेंट पे बताइए एंड अच्छा लगे तो वहाँ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। Thank you for watching.